हेलो फ्रेंड्स, मैं सुषमा Healthy Sansaar में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पिस्ता के फ़ायदे, कैसे, कब और कितना खाना चाहिए यह जानेंगे। पिस्ता और काजू दोनों एक ही फैमिली के हैं, इसलिए दोनों के गुणों में काफ़ी समानता है। ईरान पिस्ता का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। पिस्ता की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे गर्मी में कम मात्रा में खाना चाहिए। पिस्ता भी एक प्रकार का नट्स है, इसलिए इसे भी रोस्ट करके काजू की तरह या भिगो कर बादाम की तरह खाएं। इसमें मौजूद फाइटिक एसिड, जिंक और आयरन जैसे तत्व को शरीर में एब्जॉर्ब नहीं होने देते हैं, इसलिए इनका भिगोना या रोस्ट करना ज़रूरी है। नमकीन पिस्ता खाने से बचें क्योंकि सोडियम की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। पिस्ता में फाइटिक एसिड की मात्रा बादाम की तुलना में बहुत कम होता है, इसलिए कुछ पिस्ता कच्चा भी खाया जाए तो नुकसान न के बराबर होगा। इसे दूसरे ड्राई फ्रूट्स के साथ सुबह खाली पेट लिया जा सकता है। इसे रोस्ट करके दो मील के बीच में कभी भी खा सकते हैं। खाना खाने के तुरंत बाद कोई भी ड्राई फ्रूट्स नहीं खाना चाहिए। कितना पिस्ता खाना चाहिए यह सही सही बताना मुश्किल है। कुछ लोग सिर्फ एक पिस्ता खाने की सलाह देते हैं तो कुछ 25 से 30 पिस्ता खाने को कहते हैं। मैंने बहुत कोशिश की यह जानने की कि कितना पिस्ता खाना चाहिए, पर संतोषजनक जवाब मुझे कहीं नहीं मिला। इसलिए मैं अपने व्यक्तिगत अनुभव के आधार पर बता रही हूँ कि गर्मी के दिनों में 10 से 12 पिस्ता भिगोकर या 6 से 7 पिस्ता रोस्टेड खाएं। सर्दी में 10 से 12 पिस्ता बिना भिगोए भी खा सकते हैं। इसमें 2-4 पिस्ता ज़्यादा या कम अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं। पौष्टिकता की दृष्टि से देखी जाए तो इसमें अच्छी मात्रा में पोषक तत्व मौजूद हैं। 100 ग्राम पिस्ता में ऊर्जा पाँच सौ इकहत्तर किलो कैलोरी, प्रोटीन 21 ग्राम, फैट 46 ग्राम, कार्ब्स 28 ग्राम, फाइबर 11 ग्राम है। इसके अतिरिक्त यह calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, copper, manganese, vitamin B one और विटामिन बी सिक्स का बेहतरीन स्रोत है। पिस्ता खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं यह देखते हैं। हार्ट के लिए पिस्ता बहुत अच्छा है। यह बैड कोलेस्ट्रॉल एलडीएल को कम करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल एचडीएल को बढ़ाता है। इसमें मौजूद एमिनो एसिड धमनी को सख्त होने से बचाते हैं और खून को एक जगह जमने से भी रोकते हैं। इसमें विटामिन बी सिक्स है जो मूड को अच्छा रखता है, जिससे कोलेस्ट्रॉल कम बनता है। यह हाई बीपी को भी कम करता है क्योंकि इसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम और कॉपर तीनों मौजूद हैं। पिस्ता हड्डी और दांत दोनों को मजबूत बनाता है। इसमें मौजूद कॉपर के कारण बोन डेंसिटी सही रहती है, जिससे ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा नहीं रहता है। यह कार्टिलेज के बनने में भी सहायता करता है और दांत को भी सड़न से बचाता है। पिस्ता आयरन का बढ़िया स्रोत है। इसमें मौजूद कॉपर के कारण आयरन शरीर के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, जिससे एचबी बढ़ता है और खून की कमी पूरी होती है।
पिस्ता वजन कम करने में भी मदद करता है। हाई कैलोरी ड्राई फ्रूट होने के बावजूद इसे खाने से वजन कम होता है। इसमें मौजूद प्रोटीन और फाइबर के कारण ऐसा होता है। जिन्हें डायबिटीज़ है उनके लिए पिस्ता बहुत फ़ायदेमंद है। डायबिटीज़ के रोगी में शुगर प्रोटीन के साथ मिलकर प्रोटीन को यूजलेस बना देता है। इस प्रोसेस को ग्लाइकेशन कहते हैं। पिस्ता में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स इस प्रोसेस को स्लो कर देते हैं। पिस्ता में फास्फोरस है जो टाइप टू डायबिटीज़ होने से बचाता है। पिस्ता आंखों के लिए भी बहुत बढ़िया माना जाता है। इसमें ल्यूटीन और जीज़ैंथिन नामक एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आंखों को अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाते हैं। उम्र के साथ मैकुलर डिजेनरेशन की परेशानी बढ़ जाती है और आंखों की रोशनी कम होने लगती है। पिस्ता इनसे बचाव करता है या कैंसर से भी बचाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स फ्री रेडिकल से शरीर की रक्षा करते हैं। इसे नियमित तौर पर खाया जाए तो स्किन कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर और लंग कैंसर की संभावना कम हो जाती है। इसमें विटामिन बी सिक्स होने के कारण यह आरबीसी की संख्या बढ़ाता है, जिससे भी कैंसर की संभावना कम रहती है। यह पाचन तंत्र को स्वस्थ बनाता है। इसमें मौजूद copper, vitamin B one, B six, manganese, phosphorus और फाइबर डाइजेस्टिव सिस्टम को स्वस्थ बनाकर रखते हैं। पिस्ता खाने से आंत में गुड बैक्टीरिया की वृद्धि होती है जो आंत को स्वस्थ बनाकर रखते हैं। नर्वस सिस्टम और मस्तिष्क के लिए पिस्ता बहुत अच्छा माना जाता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और न्यूरोप्रोटेक्टिव गुण होते हैं। यह ब्रेन से रिलेटेड हार्मोन को उत्तेजित कर ब्रेन में होने वाले सूजन को रोकते हैं। इसमें मौजूद फ्लेवेनोइड्स याददाश्त को बेहतर बनाते हैं। इसे खाने से सिर दर्द में भी आराम मिलता है। पिस्ता इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए ज़रूरी सभी तत्व इसमें मौजूद हैं। यह खून की कमी नहीं होने देता, जिससे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा बिल्कुल सही रहती है। यह प्रेगनेंसी और आफ्टर डिलीवरी लिया जाने वाला बढ़िया ड्राई फ्रूट है। इसमें सभी आवश्यक तत्व हैं जो माँ और बच्चे दोनों को स्वस्थ बनाकर रखते हैं। यह त्वचा और बालों के लिए भी बहुत बढ़िया होता है। इसमें मौजूद विटामिन बी सिक्स और कॉपर त्वचा में कसावट लाते हैं, बालों की समस्या को ख़त्म करते हैं। असमय बाल जो ग्रे होते हैं उनसे भी ये रक्षा करता है। ये थे पिस्ता के फ़ायदे। यदि सीमित मात्रा में खाई जाए तो इसका कोई नुकसान नहीं। छोटे बच्चों को भी चार से पाँच पिस्ता दिया जा सकता है। उम्मीद है आपको पिस्ता की जानकारी अच्छी लगी होगी। आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। पढ़ने के शौकीन हैं तो मेरे वेबसाइट Healthysansaar डॉट इन पर आपका स्वागत है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।